हलो मित्रों जैमातादी मित्रों आज 29 दिसंबर रविवार का दन है ऐसे में कुम्बरासी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन वेपार करियर उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलूओं के बारे में आपको बताएंगे जुक्याप काने वाले दिनों को ब आपके सितारे आपका लखी कलर लखी नंबर कौन सा रहने वाला है आपको बताएंगे आपके ग्रगोचर आज आपके जीवन में कौन-कौन से बदलाव कौन-कौन से परिवर्तन कर रहे हैं तथा आपके वेपार करियर और आपके लव लाइफ में कौन-कौन से सकरात्मग विकास हो सकते हैं आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आकरे तक देखिएगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अबस्य कर लें ताकि रोजान आराशी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दुनों को बैतर बना सकें किसी कारिकरम का आयोजन आप कर सकते हैं वैवसाय के श्तिती से आपके काफी अच्छे लावकारी सिद्धों होने वाले हैं आप अगर नए वैपार नए कारोबार या फिर नए प्रोजेक्ट पर काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन काफी सुभ योगों को ला रहा है आज के दिन शुरुआत किये गए कारियों को आप काफी अच्छे तरीके से कर सकोगे मित्रों दोस्तों के साथ बाहर घूमने का आज अच्छे योग हैं आप जो भी करेंगे उसमें आपको सफलता निश्चित तोर पर मिलेगी रोजमर्रा के कामों में भी आपको फ अबाजी को किसी अच्छे से स्टेज सो में दिखा सकते हैं लोग आपसे प्रभावित होंगे और आपको अच्छे सम्मान की फ्रावति होगे मित्रों कुमबरासी की महिलाओं के लिए आज का दिन अत्यनत लाबकारी रहेगा आप अपने सभी कारियों को सही धंग से कर सको हैं आप अपने परिवार के सदस्टों के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं आप अपने खोये हुए बिछड़े हुए प्रेम को फिर से पाने सकते हैं आपके जीवन में दुबारा दस तक दे सकता है इसलिए आप अपने काबू रखें अपनी भावना ओपर मित्रों आजिक शेतर में प्रगति करेंगे दहर से काम करने पर कुम्बरासी के जातकों को सफलता जरूर मिलेगी और विवायत लोगों के लिए विवा के फ्रस्ताव आ सकते हैं आफिस में कुछ कास काम बदलाब हो सकते हैं जिससे आपको लाव मिल सकता है मित्रों कुम्बरासी के होने से आपको खुशी मिलेगी अचानक से धनलाब होगा आपको आगे बढ़ने के कई मोगे मिलेंगे दोस्तों के साथ कहीं घूमने के फ्लानिंग भी आप कर सकते हैं जीवन साती के साथ आपके सम्मंद वहतर वनेंगे कारी छेतर में आपका सबका सहीयोग प्राप्त होगा समाज में मान सम्मान मिलेगा किसी काम में भाई भन से पूरा सपोर्ट मिलने की उमीद है आर्थिक पक्ष मजबूत रह सकता है कुम्बरासी के जातकों को बताना चाहूंगा कि जो जातक आज छुट्टी पे अपने घर पे दिन को व्यतित कर रहे हैं उनके लिए आज घुशियों से भरा दिन रहेगा आप अपने परिवार वालों के साथ अच्छे से समय को व्यतित कर सकोगे तथा आपकी भूल चूक आज आप अपने कार्यों को करने से काफी सक्षम रह सकते हैं मित्रों आज आप एक साथ कई कामों को क्वाकस्ट करने की कोशिश कर सकते हैं आप इससे थोड़े से परिसानी में रह सकते हैं बैतर होगा काम को एक करके पूरा करें किसी विफैसले में जल्दबाजी करने से बचें बड़ों की राय भी आज आप जरूर लें आज उचित मह मानों से आपको सफलता मिल सकती है कुछ मामलों में आपका जिद्धीपन काम को बिगार सकता है इसलिए आप जिद्धीपन ना करें और सभी कारी को सुझबुझ और विवेक बुण निन्यों के साथ करें स्वास्त में उतार चड़ाव रह सकता है परिवार की वज़ा से आ सुलजे वे मामलों को आप सुलधा सकते हैं सोचे वे काम पूरे करने में दोस्तों की मदद मिलेगी आपका दिन आज काफी उत्तम रहने वाला है पहले से बनाई गई योजनाएं आज सफल होंगी आप दूसरों के साथ वेहद वेवारिक रहेंगे आप अपने बातों को सक धनलाब हो सकता है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि कुम्बरासी के जो जातक परतियोगिता परिक्षा से जुड़ी कोई अच्छी खबर की वेट कर रहे हैं अगर आप अपने परिनामों के निकलने का वेट कर रहे हैं तो आज का दिन आपको खुसियों की सोगात लेकर आ रहा है आपके सभी कारे सफल होंगे अगर आप किसी परतियोगिता परिक्षा में हिस्सा ले रहे हैं तो आपको आज परिनामों की फ्राफ्ती होगी आपके रुके हुए काम पूरे होंगे आफिस में बहुत दिनों से पैंडिंग काम आज आप अपने दोस्तों की मदद आपके हाथ से निकल सकता है इसलिए आप अपने होसो हवास में सारे कारी को करें और अपनी सूजबूद के साथ सभी निरनेों को लें आप अपने काम में दूसरों के कामों में ज़्यादा वैस्त रह सकते हैं इसरासी के लोग जो अविवाहित हैं उनकी आज किसमत चमक सकती है क्योंकि आपको अच्छी जीवन साती की तलाज मिल सकती है परिवार वालों के साथ अधिक समय बिताएंगे इसरासी के चात्रों के वन में आज कई तरह के विचार आएंगे आप अपने विचारों को गर वा आपको कुछ सीखने की कोशिज कर सकते हैं जिनसे कि आप अपने व्यपार करियर और अपने लव लाइफ में थोड़े से इंप्लिमेंट भी कर सकते हैं आज किस्मत आपका साथ देगी कारशेत्र में रुका हुआ काम आसान इसे पूरा होगा अगर आप कोई नया कार नया वा निरने लेंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी ऑफिस में सीनियर से बातचीत करने पर आपको सहयोग की फ्राप्ति होगी पारिवारिक मुद्दों पर फैसले लेने के लिए आज का दिन काफी अच्छा है गर में सभी के साथ तालमेल अच्छा बना रहेगा कारोबा परिवार को वढ़ाने के लिए दोस्तों से बहुत अच्छे सुझाव मिलेंगे मित्रों अगर आप अपने कलाकार या फिर आप गायक हैं तो आपको आज किसी अच्छे से से स्टेश सो में गाने का मोका मिल सकता है आज आप समाजिक कार्यों में किसी से मिलने जा सकते हैं परिवार वालों के साथ पिकनिक का प्लान भी आप इन दिनों बना सकते हैं ऑफिस में काम को लेकर सिनियर के साथ थोड़ा विचार भी वर्ष करना पड़ सकता है मित्रों कुमबरासी के छात्रों को दोस्तों का अच्छा सहयोग मिलेगा दोस्तों के साथ मेल जोल बढ़े आपको और आपके घर परिवार को मिलेगा घर के कामों को सही से निपटा लेंगे परिवार वालों के साथ अधिक टाइम स्पेंड करने से फायदा होगा नई वातों को जानने के लिए आप काफी उत्सुकोंगे आफिस में आप साथ काम करने वालों को मदद और अच्छी गिफ्ट उपहार दे सकते हैं मांगलिक कार्यों में आप सामिल होने का मौका आज मिल सकता है दोस्तों से आपको गिफ्ट या उपहार मिल सकता है मित्रों कुम्बरासी के जो जातक अभी तक बुरुजगार है उन्हें आज वेट करना पड़ेगा क्योंकि आपकी किस्मत आप आप अपने फॉन को सिधा ओन रखें क्योंकि अगर आपका आज फॉन ओन नहीं रहेगा आफ रहेगा या फिर आपके फॉन में नेट्वर्क नहीं होंगी तो आपकी आज कोई जरूरी इंपोर्टेंट फॉन को वो छूट सकती है इसलिए साफधान रहें वाहन साफधान पूर्वक चलाएं तथा वानी पर सयम बरतें अगर आप इंटर्व्यू के लिए जा रहे हो तो आज आप सेलेक्शन जरूर पासकोगे आज आपका दिन काफी वहतर रहेगा हर कोई आपकी तरफ आकर सित होगा चारों तरफ से आपको परसंसा मिलेगी आपका मन काम खत्म क के बाद बचे हुए समय को परियोग अपकी गरी भी लोगों से मिले जूले में कर सकते हैं आपके सामने करियर के नए आवसर खुलेंगे किसी पुराने काम के नतीजे आपको मिल सकते हैं पार्टनर के साथ रिष्टे मजबूत होंगे मत्रों लव लाइफ की बात करें तो आपके जीवन में आज नया प्रेम दस्तक दे सकता है आपका खोया हुआ प्रेम आपके जीवन में फिर से आ सकता है आप अपने पुरानी रिलेशनशिप में फिर से जा सकते हो आप बेहत प्रसंदर होगे आप जिस भी कामना कर रहे थे वो आज आपको मंचाही योजनाओ में सफल बना सकता है आपके कारियों की गती दोड़ने वाली हैं मित्रों आज का दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में आप जैमा तादी अवस्य लिखें आपका दिन सुभ हो मंगल कारी हो जैमा विंदुवास